आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने channel long term shares LTS में। और कल का जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें कई मेरे सब्सक्राइबर दोस्तों ने पूछा था कि सर आप किस वेबसाइट से अपना जो है ये डिटेल्स वगैरह देखते हैं किसी स्टॉक के बारे में। तो मैं बता देता हूँ कि Tickertape में मैंने यहाँ पे जूम करके भी आपको बता दिया और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल दूंगा। आप बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं, forecast, financial peers, holding, news, events, everything is there. ठीक है, तो HDFC bank के बारे में बात करेंगे और किस प्राइस पे हमें कंसीडर करना चाहिए उस पर चर्चा करेंगे, इनके नतीजे देखेंगे, वो भी आ चुके हैं, और क्वार्टर वन के बारे में भी अनुमान लगाने की कोशिश करेंगे किस प्रकार से इनका व्यवसाय रहेगा। प्लस जो सॉवरेन gold bond के बारे में हमने कल एक वीडियो बनाया था उस पर भी चर्चा कर लेंगे। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को शायद ना पता हो तो उस पर भी हल्का सा थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे शुरुआत करेंगे HDFC bank. आज सोमवार है, market खुली है, दो दिन से market बंद रही। इस समय देखिए हर इंसान जो शेयर मार्किट में थोड़ी सी भी रुचि रखता है, इंटरेस्ट रखता है, अब घर पे ही सारे लॉकडाउन है तो दो दिन market बंद रहना भी उसके लिए काफ़ी मतलब कौतूहल का विषय रहता है कि कब खुलेगी कब खुलेगी, देखा जाए किस प्राइस पे कौन सा भाव किसका बढ़ रहा है क्या घट रहा है। <clears throat> सॉरी। तो HDFC नौ सौ चवालीस रुपये के प्राइस पे आज ट्रेड हो रहा है और इसमें करीब तीन दशमलव सात चार प्रतिशत market खुली ऊपर नीचे हो रहा है, तो बढ़त के साथ है चौंतीस रुपये के। और अगर हम इसका एक वर्ष का अगर हम चार्ट देख रहे हैं यहाँ पे, जैसा कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है, तो एक मंथ का देखते हैं कि बीच में जो अभी भयानक गिरावट आई थी, जो हमारा इंडेक्स भी काफ़ी उस दिन गिरा था, यहाँ पे देखिए ये तारीख थी 24 मार्च 2020 पिछले महीने का, और 23-24 को आपको पता ही है कि काफ़ी उस दिन कोविड जब लॉकडाउन हुआ था अनाउंसमेंट, उसके पश्चात इसमें भारी गिरावट आई थी और जो लो बनाया था 738 का लो बनाया था, है ना, ये जो है दिखा रहा है 738 का लो। और अगर हम एक वर्ष का हाई देखते हैं, एक साल का हाई 1305 रुपये, तो यानी 738 का लो और हाई 1305, करीब करीब देखा जाए तो थोड़ा सा कम नहीं तो आधा ही हो चुका था। अब अगर किसी दिग्गज कंपनी, प्राइवेट नंबर वन बैंक है HDFC, बड़े ग्रुप को बिलोंग करती है, वो अगर आधी प्राइस पे मिले तो सोने पे सुहागा इसको कहते हैं। तो काफ़ी गिरावट आई थी। हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने लिया भी रहा हो सकता है कि कुछ लोगों ने पैनिक में आके बेचा भी हो, हो सकता है कि कुछ लोगों ने इस डर के मारे कोई रणनीति ना बनाई हो कि कितना और नीचे जा सकता है, क्योंकि बहुत ही घबराहट का माहौल था, बहुत ही पैनिक हो गया था, है ना। उसके बाद फिर धीरे धीरे थोड़ा संभला market. एनीवेज, बढ़िया बैंक है, बहुत ही अच्छी बैंक है। अब हम इनके नतीजे देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम और चर्चा करेंगे।
हाँ देखिए यहाँ पे जो क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर में अगर हम कंपैरिजन करते हैं, यहाँ पे हम स्टैंड लोन जो देख रहे हैं इनके जो है इनकम स्टेटमेंट, जो ब्याज से कमाई है करीब करीब एक दशमलव सात पाँच प्रतिशत की जो है क्वार्टर दर क्वार्टर ग्रोथ है। और एनपीए इनका अच्छा ही है, देखिए एक से अं-, अंदर ही है और कम हुआ है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। और जो नेट प्रॉफिट आया है क्वार्टरली, मामूली सी गिरावट है छः दशमलव पाँच नौ प्रतिशत की। लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखते हैं, मार्च 19 के क्वार्टर से अब मार्च 20 के क्वार्टर में कंपैरिजन करते हैं स्टैंड अलोन, तो जो इनकी ब्याज से कमाई है उसमें तेरह दशमलव चार नौ प्रतिशत की ग्रोथ है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में उन्नीस दशमलव पाँच एक प्रतिशत की ग्रोथ है। और year on year net N P जो इनका नेट एन पी ए भी है वो भी थोड़ा सा कम हुआ है, एक अच्छी बात है, ऑलरेडी कम है। ग्रॉस एन पी ए भी थोड़ा सा मामूली सा कम हुआ है। और जो इनका शुद्ध मुनाफा है करीब करीब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखते हैं हम तो 17.72 प्रतिशत के आसपास की जंप है, ग्रोथ है। तो बहुत बढ़िया रहे इनके जो है नतीजे, काफ़ी अच्छे। और इसी वजह से बैंक देखिए ग्रीन के निशान पे भी है, आज भाग भी रहा है। नौ सौ चवालीस के भाव पे अभी market खुली हुई है तो ट्रेड कर रहा है। और इसमें तो इस बैंक में तो कोई दो राय नहीं है कि इसमें मतलब मैं अगर कहूँ कि हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अभी दो चीज़ें हैं, देखिए होता क्या है कि मार्च के जो नतीजे हैं फाइनेंशियल ईयर 2019 के, अब जो है एक अप्रैल से जो नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हुआ है और जो क्वार्टर वन यानी जून के पश्चात जो नतीजे आएंगे, तो जो सबसे ज़्यादा प्रभावित है वो समझिए कि अप्रैल टोटल पूरी तरह से लॉकडाउन रहा है ना। ना तो इस बीच में ज़्यादा कामकाज हुए, ना तो इन्होंने कोई लोन्स ज़्यादा बांटे होंगे। और जो आरबीआई की तरफ से जो एक गाइडलाइन दी गई थी कि जो मॉरेटोरियम में लाभ दें इस चीज़ का अपने कस्टमर्स को, जो ई एम आईज़ वगैरह आनी थी रीपेमेंट की, उसमें भी जो है रुकावटें हैं। इस वजह से थोड़ा सा इनकी जो है कमाई भी उस हिसाब से बैलेंस शीट पे फ़र्क पड़ सकता है, क्योंकि सब कुछ ही बंद है और ना तो इनके प्रोडक्ट्स बिके होंगे और ना ही इनकी जो है कमाई हुई, ना ही इन्होंने लोन बांटे होंगे। ठीक है, अगर थोड़े बहुत छोड़ दिए जाएँ तो। तो जो इसका पूरा पूरा असर है वो सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन में ऐसा दिखने की संभावना है। ये मेरी अपनी एक जो है सोचने का तरीका है। हो सकता है कि मैं गलत भी हूँ, हो सकता है कि बैंक कामकाज चल रहा हो, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ज़रूर कुछ ना कुछ क्वार्टर वन में इसके जो है फ़र्क पड़ेगा। तो उस समय एक कहावत, एक, एक आपने फिल्म देखी होगी करण अर्जुन, उसमें कहते हैं ना कि मेरे करण अर्जुन आएंगे, मेरे करण अर्जुन आएंगे। तो वही जो है मैं यहाँ पे दोहराना चाहूँगा कि जो ये प्राइस गिरा है ना, जो साढ़े सात का लो बनाया है, तो मुझे ऐसी आशा है कि इस प्राइस पे वापस आएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो प्रभावित होने वाले हैं बैंकिंग सेक्टर्स, एनबीएफसीज यही सारी जो है फाइनेंस को लेके प्रभावित होने वाली है इस बीच में, और वो क्वार्टर वन के नतीजे पे ही इनका असर दिखना शुरू होगा। तो ऐसा, ऐसा मेरी उम्मीद है, अपना मेरा ओपिनियन है, मैं कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहा हूँ। तो उस समय अगर जो लोग इसमें HDFC bank में रुचि रखते हैं तो मुझे लगता है कि तब रणनीति बनाएं बजाय अभी के लेने के। हाँ, ये हो सकता है कि अभी फिर से कोई गिरावट आ जाए, अभी भी कोई किसी कारणवश या कोई केसेस अगर बढ़ जाएं, क्योंकि सब कुछ तो हो रहा कोविड नाइन्टीन की वजह से ही ना, तो अभी भी मिल जाए गिरावट नीचे के लेवल पे तो थोड़ा सा, क्योंकि बाज़ार काफ़ी भाग चुका है, तो ऐसे में थोड़ा सा इस स्टेज पे लेने के लिए मैं अभी तो नहीं कहूँगा, है ना। फिर भी जिसका बहुत लंबा पॉइंट ऑफ व्यू है और वो मचल रहा लेने के लिए, तो देखिए बैंक बढ़िया है, और अगर आप बड़े बैंकों के साथ, एक दिग्गज बैंकों के साथ, इनके फंडामेंटल बहुत अच्छे हैं, तो लंबे समय के निवेशक अभी भी कंसिडर कर सकते हैं। पर मैं अगर होता तो अभी वेट करता क्वार्टर वन तक, थोड़ा धैर्य रखता, पैसे को थोड़ा दबा के रखता, क्योंकि इस समय ऐसे हालात है कि पैसे जिसके पास है बहुत बड़ी ताकत है। तो एच डी एफ सी बढ़िया, बढ़िया बैंक, इसके बारे में आज हमने चर्चा की। और अब मैं बात कर लूँ कि जो हमने कल एक वीडियो बनाया था सॉवरेन gold bond के बारे में, तो शायद कल लोगों ने बहुत कम देखा इसको, लोगों को रुचि नहीं है, लेकिन मैं अगर कुछ डिटेल्स में बताने की, फिर से मैं दो लाइन में बताने की कोशिश करूँ कि इससे हमें लाभ क्या है। देखिए यहाँ पे मैंने गोल्ड हिस्ट्री जो रेट है अगर 1964 से यहाँ पे दिखा रहा है चार्ट में, तो एक ग्राम का जो प्राइस है वो कंसीडर कीजिएगा 24 कैरेट, यहाँ 10 ग्राम का दिया हुआ, तो हम लोग थोड़ा सा एक ग्राम को कंसीडर करेंगे, ठीक है, क्योंकि मिनिमम आप एक ग्राम खरीद सकते हैं, जो आज 20 अप्रैल से इशू ओपन है इस बॉन्ड्स का, तो आप अपने बैंक से संपर्क कर सकते हैं, आप अपने ब्रोकर संपर्क कर सकते हैं, आप अपने पोस्ट ऑफिस में जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो ये तो अब देखिए उसमें फ़ायदा क्या है। फ़ायदा ये है कि एक तो जो गोल्ड के रूप में आपको बॉन्ड जो मिल रहा है और गवर्नमेंट पैसे ले रही है आपसे, और उसके एवज में आपको जो है टू पॉइंट फाइव परसेंट यानी ढाई प्रतिशत जो है साल का जो है आपको ब्याज देगी। तो करीब आठ वर्षों का इनका पीरियड है मैच्योरिटी का, है ना, जब आप रिडीम कर सकते हैं। पाँच वर्षों में भी कर सकते हैं, तो मिनिमम पाँच वर्ष तो आपको डालने ही डालने हैं पैसे, उसके पहले आप विड्रॉ नहीं कर सकते। और आठ वर्ष तक इनका जो है पूरा मैच्योरिटी का टाइम है। तो आठ वर्षों में करीब बीस प्रतिशत तो आपको, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, बीस प्रतिशत तो आपको जो है वो मिलेगा ब्याज। और ये अच्छी बात है कि आपके खाते में जो है ढाई प्रतिशत हर साल जो ब्याज मिलेगा वो आपके खाते में ये भेज दिया करेंगे हर, हर छः महीने बाद, ठीक है, एक साल मैच्योर होने के बाद। तो ये ऐसे इनकी रणनीति है। प्लस जो सोने का भाव है जो निकाला गया है, जो वर्तमान इस समय करीब करीब, तो वो समझिए कि सोने का भाव हर दस साल में या आठ साल में कई गुना तो हो ही जाता है। अगर आप देखें तो ये जो चार्ट है 2009, मान लीजिए दस साल पहले की हम बात कर लेते हैं, 2019 तक यहाँ पे दिया हुआ फाइनेंशियल ईयर, तो आ, 2009 से अगर हम देखते हैं तो 10 ग्राम का भाव यानी 14,500 था, यानी एक ग्राम का भाव इसी का आ, कर दीजिए आप 1450 रुपये, ठीक है। तो उसी हिसाब से आज हम देखते हैं 2019 में तो ये हो चुका है 10 ग्राम का 35,220, ठीक है, 2019 में। और अगर आप एक ग्राम का देखेंगे 3500 समथिंग, ठीक है। तो देखें कि आ, करीब करीब अगर 2009 से लेके कितने गुना हो गया, डबल से भी ज़्यादा, है ना। तो इसी तरीके से अगर आने वाले समय में आठ वर्षों तक अगर आप उस गोल्ड को या उस बॉन्ड्स को होल्ड करके रखते हैं तो मुझे लगता है कि डबल से ज़्यादा मुनाफा तो मिल ही जाएगा। जो गोल्ड की कीमत बढ़ेगी उस हिसाब से वहाँ पे आपकी मैच्योरिटी के टाइम पे उसका लाभ मिलेगा। वही प्राइस जो चल रहा होगा वर्तमान, उस पे जो है आपकी मैच्योरिटी रिडीम की जाएगी और उसका भी आपको पैसा मिलेगा, ठीक है। फिक्स डिपॉजिट से तो अच्छा ही मिलेगा, क्योंकि जो आपका फिजिकल यानी गोल्ड है वो आपको जो है उस हिसाब से, उस रेट के हिसाब से वहाँ पे उसकी रकम दी जाएगी। प्लस बीस प्रतिशत आठ वर्षों में जो है इंटरेस्ट भी मिलेगा, जो आपके खाते में हर साल वो हर छः महीने पे भेज दिया करेंगे। तो ये लाभ है। जिन्होंने अगर मेरा वीडियो ये नहीं देखा है सॉवरेन gold bond, तो ये ज़रूर देखें, अवश्य देखें, है ना। क्योंकि और क्योंकि आजकल का जो प्राइस है करीब पैंतालीस हज़ार के आसपास चल रहा है, ये दस ग्राम का, है ना, पैंतालीस हज़ार, यस। तो वही मान के चलिए कि डबल ट्रिपल तो हो ही सकता है आठ सालों में, ऐसी उम्मीद की जा रही है, क्योंकि पास जो परफॉर्मेंसेस रही हैं अगर देखा जाए तो दस ग्राम का, दस ग्राम का जो भाव था दो हज़ार नौ में चौदह हज़ार पाँच सौ, तो दो हज़ार उन्नीस में हो गया पैंतीस हज़ार दो सौ बीस और अभी चल रहा है दो हज़ार बीस, है ना। तो इस समय भी करीब पैंतालीस हज़ार तो चल ही रहा है, पैंतालीस हज़ार छियालीस हज़ार, कभी कम हो जाता है कभी ज़्यादा होता है, तो ऊपर नीचे चलता रहता है इनका। तो दोस्तों यहीं पे जो है वीडियो मैं अपना संपन्न करना चाहूँगा, कोई सुझाव तो ज़रूर उनको जो है उल्लेख कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you for watching this video friends.